सब्सक्राइब किजिए एटो जेड हिंदी ट्रिक को और इस बेल आइकोन को दवाईए हिंदी में मुवाइल, कम्प्यूटर, इंटरनेट और आउनलाइन और निंग्स वीडियो के लिए नमस्कार दोस्तों मैं हूँ बरुन कुमार और आफ है यूटूब के एटो जेड हिंदी ट्रिक चानल पर दोस्तों आज की वीडियो उन लोग के लिए जो इंग्लिस नहीं जानते हैं या थोरी बहुत जानते हैं और यह इंटरनेट चलाने की ख्वाइस रखते हैं क्योंकि अब सारे ऐसे भी लोग होते हैं जो इंटरनेट चलाना चाहते हैं लेकिन इंग्लिस ना जाने की बहुत से इंटरनेट नहीं चला पाते हैं तो आज मैं एक ऐसे तरीका के बाड़े बताने जाना हूँ जिसमें आप वेवसाइट की किसी भी टेक्स्ट को आप इंस्टेंट धसे ली त्रफन धार पर agro them फेंट वियरी 210 कि से यह कन्वेट कर सकते हैं आप सिर्फ कुछ वाट कोई नहीं बल्के पुरी विब्र साइट को सुट्व सकते हैं जैसे कोई इंग्लिज की वेव साइट है उसे आप एक यह तरह का मैं कंप्यूटर के लिए बताने जाना मुबाइल के लिए मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा आप कमेंड बॉक्स में लिख सकते हैं उसके बादे में तो जैसा कि आप देख पार है कि मैं फरन चकुक हूं बढरायता हूं आपको एपस पर किलिक करनी है और इवेश्टो और पर करना मंच संघे घुर्ट मे ficar चकते तो यहां पर रेट इट के जगह पर एड़ टु क्रोम लिखा वारा रहागा आप एड़ टु क्रोम पे किलिक करके इसे आड़ कर ले एड़ करने के बाद आपको भी वेब साइट ओपेन करें जैसे कि मैंने टेक्नलोजी सेर्च किया हूं और चलिए मैं फर्स्ट वेब साइट ही ओपे में नहीं आ रही हैं तो आप इसे सेलेक करने के बाद है राइट किलिक करने के बाद है आप गूगल टांसलेट में किलिक करके इस लाइन को ट्रांसलेट कर सकते हैं या आप यहां या आप इसे कोपी कर ले कोपी करने के बाद यहां पर गूगल कोपी करने के बाद आप यहां हिंदी में convert हो जाएं तो आप यहाँ पर किलिक करें और ट्रांसलेट इस पेज़ पर किलिक करें आप देख सकते हैं उसके आद आप जिस भी लोगज में चाहते हैं वो सलेट कर ले ले हिंदी सलेक चलिए मैं इसलिए कर लेता हूं और आप देख सकते हैं तुरंत साथ एक दो सकेंड भी नहीं लगे होगी और तुरंत यह पूरी के पूरी वेवसाइट हिंदी में कनवार्ट हो चुकिए तो अगर यहाँ वीडियो आपको अच्छी लगे होगी तो प्लीज इसे लाइक करें सेयर करें और कोई भी सवाल हो कोई भी सुझा हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिए क्योंकि मैं दो जाना आपके लिए नए नहीं वीडियो लेके आते रहता हूं अगर आप सब्सक्राइब कर लिए तो मिलते हैं कल एक न